हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने प्याज की Pakora Kadhi बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि हम किस तरह से बनाते हैं प्याज की Pakora Kadhi. इसके लिए मैंने 1 कप बेसन लिया है। सबसे पहले हम इसमें मसाले डालेंगे। आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच सूखा धनिया और एक प्याज, दो हरी मिर्च मैंने पहले से कट करके रखी हुई हैं। इन्हें अच्छे से धो लिया था। अब हम पानी से इसका घोल तैयार करेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका घोल तैयार कर लेंगे। घोल ना तो ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। अगर पतला घोल होगा तो पकौड़ियाँ गोल नहीं बनेंगी और अगर गाढ़ा घोल होगा तो पकौड़ियाँ टाइट हो जाएँगी। इसलिए मीडियम घोल तैयार करेंगे और अच्छे से फेंटते हुए घोल बनाना है हमें। थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे। जब तक हम इस घोल को फेंटेंगे तब तक हम ऑयल को गर्म होने के लिए रख देंगे। ऑयल या घी में जिसमें भी हमें बनाना है। ये मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हम इसे फेंट लेंगे अच्छे से। अब ये बहुत अच्छे से फिट गया है। अब हम इसकी पकौड़ी तैयार करेंगे। थोड़ा-थोड़ा बैटर डालेंगे और इसकी पकौड़ियाँ बना लेंगे। आप चाहें तो चम्मच से भी इसकी पकौड़ियाँ बना सकते हैं। मैं हाथ से बना रही हूँ। जितनी आवश्यकता हो, जितने भी आपको कढ़ी में पकौड़ी पसंद हो उतनी पकौड़ियाँ बना लेंगे। और अलट-पलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें हम सेक लेंगे। बाकी के बचे हुए बेसन में हम butter milk मिला लेंगे। ये घोल मेरा बच गया है, इसमें मैं butter milk डालूँगी। ये मैंने 1 लीटर ली है मट्ठा। अगर butter milk नहीं हो तो आप इसकी जगह दही को एक साथ करके उसे butter milk बना सकते हैं और उसकी कढ़ी तैयार कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी। ये मैंने 1 लीटर ली थी। अच्छे से मैंने इसका घोल तैयार कर लिया है। अब हम पकौड़ियाँ चेक कर लेंगे। पकौड़ियों को अलग अलट पलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। जब ये सिक जाएँगी तो इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। अब ये पकौड़ियाँ हमारी सिक गई हैं, इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। अच्छे से गोल्डन हो गई हैं। और ये सारा ऑयल भी निकाल लेंगे। सिर्फ 1 टेबल स्पून इसमें रहने देंगे, बाकी का हम बाहर निकाल लेंगे ऑयल को भी।
ये मैंने थोड़ा सा ऑयल इसमें रहने दिया है। अब हम इसमें एक चम्मच मेथी दाना, एक पिंच Hing और थोड़े से करी पत्ता डालेंगे। अगर करी पत्ता ना हो तो आप इसमें कसूरी मेथी या हरा धनिया भी डाल सकते हैं। एक चम्मच हल्दी powder, आधा चम्मच लाल मिर्ची powder, एक चम्मच सूखा धनिया, इन सबको डाल के जो हमने घोल तैयार किया था वो इसमें मिक्स कर देंगे और लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए अच्छे से, तब तक हमें इसे चलाना है। बाकी की मट्ठा भी मैं इसी में ही डाल दूँगी। ये जो butter milk बच गई थी वो भी इसी में ऐड कर दूँगी। और इसमें मैंने एक कटोरी पानी और डाला था बाकी की बची हुई में। अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए, तब तक हमें इसे लगातार चलाना है। अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है, उबाल आ जाएगा तब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। अगर पहले डाल देते तो कढ़ी फट जाती, इसलिए मैंने अभी नहीं डाला है। इसे लगातार चलाते रहेंगे हाई फ्लेम पर। जब उबाल आ जाएगा तब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। अब हम इसमें नमक ऐड कर देंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। जब इसमें उबाला जाएगा तब आप इसे जवे, रोटी, चावल, खस्ता कचौड़ी किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। अब इसमें उबाल आ गया है तो मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है एक चम्मच। ये मैंने पानी लिया है, इसमें हम पकौड़ियाँ डाल देंगे। पाँच मिनट के लिए पानी में डिप रहने देंगे, उसके बाद हम इसे कढ़ी में वापस डाल देंगे। अब कढ़ी में अच्छे से उबाल आ गया है। पाँच मिनट बाद अब मैं इसमें पकौड़ी डाल दूँगी और आधा घंटे के लिए लो फ्लेम पर इसे हम पकने देंगे, लो मीडियम फ्लेम पर। आधा घंटे के बाद जब ये अच्छे से पक जाएगी तब हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। अब आधा घंटा हो गया है तो मैंने इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाला है। कढ़ी हमारी बन गई है, इसे हम बाहर निकाल लेंगे। आप चाहें तो ऊपर से हरा धनिया डाल सकते हैं। मैं इसमें ऊपर से तड़का लगाऊंगी। वन टेबल स्पून मैंने इसमें घी लिया है। इसमें थोड़ी सी लाल मिर्ची powder और मैं इसका तड़का लगाऊंगी। इसे तड़का लगाने से कढ़ी में टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। अभी हमारी प्याज वाली Pakora Kadhi बनकर तैयार हो गई है। Thank you.